जय हिंद फ्रेंड्स, तो आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं UPRVUNL के लिए कंप्यूटर सेक्शन की प्रिपरेशन, ठीक है। सो आज से हम लोग एकदम से इस पे फोकस करेंगे UPRVUNL की प्रिपरेशन पर। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये हम लोग का कौन सा है इसकी प्रिपरेशन के लिए पार्ट फर्स्ट, ये हमारा कौन सा है पार्ट फर्स्ट। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग की ये 100% गारंटी होती है कि जो भी हम लोग आपको कंप्यूटर में क्वेश्चंस कराएंगे वही आपके वही सेक्शंस में से वही क्वेश्चंस आपके पेपर्स पर आएंगे, ठीक है। उन्हीं क्वेश्चंस में से आपका पूरा कंप्यूटर सेक्शन जो होगा वो कवर अप हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे ये वाला पार्ट UPRVUNL के लिए। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज जितने भी मेरे इसके पार्ट्स आए उनको आप लोग जरूर से देखिएगा और साथ में कॉपी और पेन लेकर के बैठिएगा, ताकि आपको जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे उसको आप लोग जरूर से नोट डाउन कर सकें, ठीक है। और अपने दोस्तों तक जितना आप इस जो हमारी ये सीरीज चल रही है, इस पूरे सीरीज को आप लोग जितना ज्यादा शेयर कर सकते हो करो, ताकि आपकी तरह ही बहुत सारे लोगों की भी अच्छे से प्रिपरेशन हो जाए, ठीक है। तो चलिए फिर आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कंप्यूटर सेक्शन से रिलेटेड UPRVUNL के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, ठीक है। चलिए फिर आप जुड़े हैं Mission With Aakash के साथ, मैं शिवांश सर आपका आज आपको बताऊंगा UPRVUNL के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। तो अपना जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, the part of a computer that coordinates all its functions is called, ठीक है। हिंदी में पढ़ते हैं इसको, कंप्यूटर का वह भाग जो उसके कभी जो उसके सॉरी सभी कार्यों का समन्वय करता है कहलाता है, ठीक है। अब देखिए यहां पर हमसे ये पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा पार्ट है कंप्यूटर का जो कि सारे फंक्शन, कंप्यूटर में जितने फंक्शन होते हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करता है। कोऑर्डिनेट यानी कि समन्वय करता है, जिसका मतलब क्या होता है, मतलब साथ में काम करना, ठीक है, कोऑर्डिनेट करके काम करता है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा पार्ट है कंप्यूटर का जो कि कंप्यूटर में जितने फंक्शंस होते हैं उन सभी के साथ कोऑर्डिनेट करके काम करता है, ठीक है। ऑप्शन क्या क्या है हमारे पास, A ROM program, B system board, C control unit या फिर डी अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है भाई कि हमारा जो कंट्रोल यूनिट होता है इसी के हाथ पर जितने के हमारे फंक्शंस होते हैं कंप्यूटर पे, जितने भी हमारे फंक्शंस होते हैं वो सारे के सारे किसके साथ कोऑर्डिनेट कर रहे होते हैं, कंट्रोल यूनिट के साथ, ठीक है। अब एक और चीज यहां पर आपको बताना चाहूंगा, ये जो ALU लिखा है ये फुल फॉर्म है किसका, ALU का, यानी कि अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट। ALU का फुल फॉर्म क्या होता है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। कुछ लोग इसको ऐसे भी बोलते हैं अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट, ठीक है। तो आप वहां पर देखिएगा, वैसे तो इसका सही फुल फॉर्म ALU का फुल फॉर्म जो होता है, करेक्ट फुल फॉर्म जो होता है वो होता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, लेकिन कई बार कई जगह हम लोग को देखने को मिलता है कि वहां पर सिर्फ और सिर्फ अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट की जगह अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट लिखा होता है, ठीक है। तो अगर वहां पर ऑप्शन में आपसे इस तरह पूछता है कि ALU का फुल फॉर्म क्या है, ठीक, और फुल फॉर्म पर आपको ऑप्शंस में अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, और दूसरा ऑप्शन देता है अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट। तो आप लोग टिक करेंगे इसी वाले पे, फुल फॉर्म के लिए आप लोग इसी वाले पे टिक करेंगे। बट अगर वहां पर सिर्फ अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट है और बाकी जितने फुल फॉर्म्स हैं वो अलग-अलग हैं, तो उस, उस जगह पर आप अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट पर ही क्लिक करेंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, a computer can not boot if it does not have the dash, यानी कि एक कंप्यूटर बूट नहीं कर सकता यदि उसके पास डैश नहीं है। ठीक है, अब हमसे ये बोल रहा है कि एक कोई ऐसा कंप्यूटर है जो वो अपने आप को बूट नहीं कर सकता if it does not have, यदि उसके पास डैश नहीं है। कौन सी ऐसी चीज है जो ना होने की वजह से वो अपने कोई सिस्टम मतलब अपने आप को बूट नहीं कर सकता। ठीक है, सो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A loaders, B compiler, C assembler या फिर डी ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, मतलब कि आ, कौन सा ऐसा पार्ट है कंप्यूटर का जिसके ना होने से हमारा कंप्यूटर बूट नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक, ऑपरेटिंग सिस्टम किसका फुल फॉर्म है, ओएस का। याद रखिएगा ऑपरेटिंग सिस्टम किसका फुल फॉर्म है, ओएस का। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। थर्ड क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, any data or instructions entered into the memory of a computer are considered. अच्छा क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कंप्यूटर की मेमोरी में दर्ज किया गया कोई भी डाटा निर्देश डैश माना जाता है। ठीक है, यानी कि अगर कोई भी कंप्यूटर है, मतलब कोई भी हम लोग इंस्ट्रक्शन है उसको हम लोग कंप्यूटर पे स्टोर करते हैं, कंप्यूटर पे एंटर कराते हैं, स्टोर कराते हैं, तो वो उसे हम लोग क्या बोलेंगे। ठीक है, तो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A output, B storage, C information या फिर डी इनपुट। ठीक है, तो इसको क्या बोला जाएगा, इसको क्या बोला जाएगा, अगर कोई भी इंस्ट्रक्शन को हम लोग कंप्यूटर की मेमोरी पर एंटर कर रहे हैं, उसमें डाल रहे हैं, ठीक है, किसी भी तरह का इंस्ट्रक्शन, ठीक है, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, डी इनपुट। ठीक है, उसे क्या बोला जाएगा, डी इनपुट बोला जाएगा। ठीक है, मतलब कि डी ऑप्शन में इनपुट बोला जाएगा। ठीक है, इनपुट याद रखिएगा, कोई भी इंस्ट्रक्शन अगर हम कंप्यूटर की मेमोरी पर डाल रहे होते हैं तो हम उसे क्या बोलेंगे, इनपुट बोलेंगे। देखिए ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, तो इसमें आपको कुछ बेसिक बेसिक क्वेश्चन मिलेंगे, तो हमारे साथ जो रेगुलर जुड़े होंगे हो सकता है उनको ये थोड़ा जो है बोरियत वाला फील हो रहा हो, क्योंकि आप लोग ये सब आ रहे होंगे, बट फिर भी हमारा काम है आपको बेसिक्स ले जाना। ठीक है, तो फर्स्टली यहाँ पर हम लोग बेसिक क्वेश्चंस आपको देंगे, फिर जैसे जैसे हम लोग की सीरीज आगे बढ़ेगी वैसे वैसे हार्ड क्वेश्चंस होते चले जाएंगे। ठीक है, अभी फिलहाल अपने फोर्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, a right click on the desktop itself will. ठीक है, यानी कि अगर हम लोग हमारा ये जो डेस्कटॉप होता है, इस डेस्कटॉप पर हम लोग राइट क्लिक करते हैं, राइट क्लिक अगर हम करेंगे तो डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करने से ही होगा। ठीक, यानी कि डेस्कटॉप, डेस्कटॉप पर जब हम लोग राइट क्लिक करेंगे तो वहां पर क्या ओपन होकर के आता है हमारे सामने। ठीक है, तो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, ए शो अ कंटेंट यानी सेंसिटिव मेनू, यानी कि कंटेंट दिखाया जाता है किसका, संवेदनशील मेनू यानी सेंसिटिव मेनू का हमको कॉन्टेक्स्ट दिखाया जाता है। ठीक, B Open the display properties dialog box, ठीक, प्रदर्शन गुण संवाद बॉक्स खोलें, ठीक है। उसके बाद C minimise all the open application, सभी खुले अनुप्रयोगों को छोटा करें, ठीक, या फिर D none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्या दिखाता है अगर हम लोग मतलब क्या चीज शो होती है अगर हम लोग डेस्कटॉप पर ही राइट क्लिक करते हैं तब, ठीक है। तो हम लोग के पास कौन सी चीज शो हो रही होती है, वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि open the display properties dialog box, यानी कि प्रदर्शन गुण संवाद बॉक्स खोलें, ठीक है। यही अब हम लोग जब राइट क्लिक करते हैं तो अधिकतर हम लोग देखते हैं ना, मेनली हम लोग उस जब राइट क्लिक हम लोग बहुत कर रहे होते हैं, मैं आपको याद दिलाता हूँ, रिफ्रेश करना होता है हमको, तो हम लोग राइट क्लिक करते हैं और वहां पर थर्ड ऑप्शन हमारा रिफ्रेश का होता है, ठीक है। वहां पर न्यू के भी ऑप्शन होते हैं, प्रॉपर्टीज, मैनेजमेंट, कई सारी चीजों के ऑप्शन होते हैं। फिलहाल हम लोग मेनली राइट क्लिक करते हैं रिफ्रेश करने के लिए, ठीक है। सो राइट क्लिक करने के बाद जो हमारे पास ऑप्शन खुल के आता है ना, बड़ा सा डायलॉग बॉक्स ऐसे करके जब राइट क्लिक करते हैं तो कई सारे ऑप्शन होते हैं, लाइन्स ऐसे लिखे होते हैं, इसमें थर्ड ऑप्शन होता है रिफ्रेश का, ठीक है। यहां पर ये वाला जो डायलॉग बॉक्स है हमसे इसका नाम पूछ रहा था, ठीक है। तो क्या नाम है इसका, मतलब डिस्प्ले प्रॉपर्टी, ठीक है। ये क्या करता है, डिस्प्ले प्रॉपर्टीज हमको शो कर रहा होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन से बोल रहा है the process of starting और restarting a computer system by loading instructions from a secondary storage device into the computer memory is called, यानी कि इसको हिंदी में पढ़ें, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस से कंप्यूटर मेमोरी में निर्देश लोड करके कंप्यूटर सिस्टम को शुरू करने या फिर से चालू करने की प्रक्रिया कहलाती है, ठीक है। यानी कि हमसे ये बोल रहा है कि कौन क्या होता है वो प्रोसेस जिसमें हम स्टार्ट करें या फिर से रीस्टार्ट कर रहे होंगे, ठीक है। हम लोग या तो स्टार्ट करें या फिर रीस्टार्ट करें किसी भी कंप्यूटर को, और किसकी मदद से, किसी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस की मदद से हमारा जितना भी इंस्ट्रक्शन है उनको हम लोग लोड कराएं, ठीक है। लोड करने के बाद हम उस कंप्यूटर को कंप्यूटर मेमोरी में लोड कराएं और फिर उसको स्टार्ट करें, तो उसको ऐसे इस पूरे प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं। देखिए यहां पर ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन को मैं फिर से दोहरा रहा हूं। ऐसा प्रोसेस जिसमें कि हम लोग कंप्यूटर को स्टार्ट करें या रीस्टार्ट करें, किसकी मदद से, किसी सेकेंडरी स्टोरेज की डिवाइस से इंस्ट्रक्शन को निकाल करके कंप्यूटर की मेमोरी में डालना और फिर उसको रीस्टार्ट करना या स्टार्ट करना, ऐसे प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A booting, B duping, C CPS या फिर डी पैडिंग, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, ऑप्शन ए। ऑप्शन ए यानी कि बूटिंग। बूटिंग क्या होता है, किसी भी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस से हमने इंस्ट्रक्शन निकाल करके कंप्यूटर मेमोरी में डाला और फिर से उसको रीस्टार्ट किया, कंप्यूटर को ही फिर से रीस्टार्ट किया या स्टार्ट किया, तो उसे हम इस पूरे प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, बूटिंग बोलते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, dash is known as unauthorised access into other system, ठीक है। यानी डैश को अन्य सिस्टम में अनधिकृत पहुंच के रूप में जाना जाता है। देखिए इसके बारे में मैंने आपको अपने पिछले वीडियोस जो हमारे इसके पहले के UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT के प्रिपरेशन में जो मैं वीडियोस दे रहा था आपको, वन लाइनर्स के थे, शॉर्ट वीडियोस थे, उसमें मैंने आपको इस जो ये हमारा स्टेटमेंट है इसके बारे में पूरी की पूरी नॉलेज दी हुई है, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जा करके जरूर से देखना, मैंने उसमें ए टू जेड सारी चीजें इस लाइन के, इस सिर्फ इस लाइन के बारे में मैंने आपको बहुत कुछ उस वीडियो में बताया है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A encryption, B decryption, C hacking या फिर डी ट्रैफिकिंग, ठीक। देखिए पहली बात, मैं इसका आंसर आपको नहीं बताने वाला, ठीक है। आप इसको पढ़िए, क्वेश्चन का आंसर ढूंढिए और कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट सेक्शन पर जाके इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। हाँ एक बात और, जैसे अगर आपको लगता है कि इसका करेक्ट आंसर होगा डी, तो कमेंट बॉक्स में सिर्फ डी मत लिखना, इसको सिक्स डैश डी कर देना, ठीक है। सो एटलीस्ट हमें पता चले ना कि आपने किस क्वेश्चन नंबर का आपने आंसर बता रखा है। कई लोग आते हैं और सिर्फ और सिर्फ जैसे डी लिख दिया या फिर उन्हें लगता है बी आंसर है तो सिर्फ बी लिख दिया, ऐसे नहीं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर को भी जरूर से आप लोग मेंशन कर दिया करिए। फिलहाल मेरी वीडियोस को देखना, पिछली वाली जो मेरी वीडियोस है उनको चेकआउट करना और उसमें आपको जरूर से इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा और उसको फिर यहाँ पर आके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ठीक है। और अगर आपने वीडियो देख रखी है तो तब तो तुरंत आप कमेंट करके मेरे को बताइए क्या होता है इसका करेक्ट आंसर, मतलब किस चीज को बोला जाता है अनऑथराइज एक्सेस, यानी कि अनधिकृत पहुंच। आपको ऑथराइज नहीं है लेकिन फिर भी आप किसी दूसरे के सिस्टम पर एक्सेस करो, इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। सेवेंथ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, when creating a computer program the dash designs the structure of the program, यानी कि कंप्यूटर प्रोग्राम बनाते समय डैश प्रोग्राम की संरचना को डिजाइन करता है। यानी कि जब हम लोग कंप्यूटर प्रोग्राम बनाते हैं, ठीक है, जब जब when when we creating a computer program, ठीक है, तो उस टाइम पर कौन सी ऐसी चीज होती है जो स्ट्रक्चर ऑफ द प्रोग्राम बनाती है, ठीक है, यानी कि प्रोग्राम की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ द प्रोग्राम, ठीक है, इसकी इसको कौन बनाता है during creation of a computer program, ठीक। तो option A system analyst, B end user, C programmer या फिर डी ऑल ऑफ द अबव, यानी कि ऊपर के सभी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सिस्टम एनालिस्ट। सिस्टम एनालिस्ट क्या करता है, जब हम लोग कंप्यूटर प्रोग्राम बना रहे होते हैं तो वहां पर वो उस प्रोग्राम का स्ट्रक्चर डिजाइन करता है, ठीक है। याद रखिएगा इस चीज को, when we create when creating a computer program the system analyst designs the structure of the program, यानी कंप्यूटर प्रोग्राम बनाते समय सिस्टम एनालिस्ट प्रोग्राम की संरचना को डिजाइन करता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं एट्थ क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, which command divides the surface of the blank disk into sector and assign a unique address to each one, ठीक, यानी कौन सी कमांड रिक्त डिस्क की सतह को सेक्टर में विभाजित करती है और प्रत्येक को एक अद्वितीय पता प्रदान करती है, ठीक है। तो हमसे कहने का मतलब ये इस क्वेश्चन में ये कह रहा है क्वेश्चन कि कौन सा कमांड है, यानी नीचे दिए गए ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा कमांड है जो कि ब्लैंक डिस्क को, खाली डिस्क को हमारे ये सेक्टर में डिवाइड करती है और हर एक सेक्टर को एक यूनिक एड्रेस देती है, ठीक है। यूनिक एड्रेस का मतलब अद्वितीय, यानी कि सेम नहीं हो सकता किन्हीं भी दो अपने सेक्टर का एड्रेस, ठीक है। तो यूनिक एड्रेस देती है, कौन सा ऐसा कमांड है, ठीक है। ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A format, B verse, C C H K D S K या फिर डी फैट, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए फॉर्मेट, ठीक है, फॉर्मेट, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को, फॉर्मेट, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ क्वेश्चन से क्या बोल रहा है, when you turn on the computer the boot routine will perform this test, ठीक है। यानी कि जब हम लोग कंप्यूटर को टर्न ऑन करते हैं, यानी कि जब हम लोग ने कंप्यूटर को ऑन किया तो बूट रूटीन कौन सा टेस्ट परफॉर्म करता है, ठीक है। यानी कि इसको हिंदी में पढ़ते हैं, जब आप कंप्यूटर चालू करते हैं तो बूट रूटीन यह परीक्षण करेगा। तो बूट रूटीन ओवरऑल कहना मतलब क्या है, बूट रूटीन कौन सा टेस्ट करता है, ठीक है, कौन सा टेस्ट करता है, A disk drive test, B RAM test, C power on self test या फिर डी मेमोरी टेस्ट, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा टेस्ट करता है, कौन सा टेस्ट करता है बूट रूटीन, करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, यानी कि डिस्क ड्राइव टेस्ट, ठीक है, डिस्क ड्राइव टेस्ट, याद करिएगा इसको, डिस्क ड्राइव टेस्ट करता है हमारा कौन, हमारा जो बूट रूटीन होता है वो सबसे पहले कंप्यूटर को ऑन होने के बाद डिस्क ड्राइव टेस्ट कर रहा होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं टेंथ क्वेश्चन की तरफ। टेंथ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, which of the following peripheral devices displays information to user, ठीक है, टू अ यूजर, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा परिधीय उपकरण उपयोगकर्ता को सूचना प्रदर्शित करता है। सबसे पहले अगर बात करें तो पेरिफेरल डिवाइस क्या होते हैं, पेरिफेरल डिवाइस क्या होते हैं इसके बारे में मैंने क्या बताऊं, मैंने फिर से आपको बताया था कि पिछले वीडियोस में मैंने बताया हुआ है इसको। पेरिफेरल डिवाइस का मतलब क्या होता है कि हमारे ऐसे डिवाइस कंप्यूटर के जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम से कंप्यूटर सिस्टम से किसी भी तरीके से बेसिकली हम लोग इसमें स्पेसिफिकली वायर्स को कर लेते हैं, तो वायर से कनेक्टेड ऐसे कौन ऐसे डिवाइसेस जो कि कंप्यूटर के साथ कोऑर्डिनेट करते हुए वर्क करते हैं, ठीक है, कंप्यूटर के साथ कोऑर्डिनेट करते हुए वर्क करते हैं और कंप्यूटर से किसी ना किसी तरीके से या फिर स्पेसिफिकली वायर्स के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, ऐसे डिवाइसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिफेरल डिवाइसेस बोलते हैं, ठीक है। सो अब यहां पर हमसे बोल रहा है कि ऐसा कौन सा पेरिफेरल डिवाइस है नीचे दिए गए ऑप्शन में से जो कि इंफॉर्मेशन को यूजर तक डिस्प्ले करता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A keyboard, B secondary storage device या फिर सी मॉनिटर या फिर डी सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया। मुझे उम्मीद है कई सारे लोग इस वीडियो को देखते ही हुए इसका ऑप्शन पढ़ते हुए इसका आंसर समझ गए होंगे। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि मॉनिटर, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, मॉनिटर। देखो यह मॉनिटर को हम लोग यहां से भी देख सकते थे कि display information to a user, information को, इंफॉर्मेशन को मतलब कि यूजर के सामने डिस्प्ले करना, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग ये चीज सुन रहे हो डिस्प्ले होना, तो ऑब्वियस सी बात है भाई कि कीबोर्ड तो डिस्प्ले करता नहीं है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस डिस्प्ले करेगा नहीं, सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया तो यार मीडिया ही है, तो ऑब्वियस सी बात है भाई इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मॉनिटर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे, bandwidth refers to, bandwidth संदर्भित करता है, ठीक है। बैंडविड्थ क्या है, बैंडविड्थ के बारे में जो लोग जानते हैं वो इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, वरना और जो लोग हैं वो नहीं कर पाएंगे, उनके लिए हम है भैया, हम बताएंगे आपको, ठीक है, बैंडविड्थ का मतलब क्या होता है? बैंडविड्थ का मतलब ऑप्शन ए, पहले ऑप्शन है उनको पढ़ते हैं। The cost of the cable required to implement a LAN, यानी कि लैन को लागू करने के लिए आवश्यक केबल की लागत, यानी कि बैंडविड्थ का मतलब होता है जितना हम लैन को, मतलब लैन जो हमारा जो नेटवर्क बिछ रहा है उसकी जो कॉस्ट है, ठीक है, उसकी जो लागत है उसको हम लोग लैन बोलें। या फिर B, the cost of the cable required to implement a WAN, यानी कि वैन को लागू करने के लिए आवश्यक केबल की लागत, यानी कि जब हम लोग वैन को लगा रहे हैं, वैन का यूज हम लोग कर रहे हैं तो उसको लगाने के लिए जितनी कॉस्ट आई उसको हम लोग वैन बोलें। या फिर C, the amount of the information of communication medium can transfer in a given amount of time, यानी कि सूचना की मात्रा एक संचार माध्यम एक निश्चित समय में स्थानांतरित कर सकता है, ठीक है। या फिर इसको बोलें कि एक दिए हुए टाइम पर कोई भी कम्युनिकेशन मीडियम कितनी अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर कर रहा है, इसको बोले हम बैंडविड्थ। या फिर D, none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं। सो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन सी। बैंडविड्थ का मतलब क्या होता है, एक दिए गए टाइम पर एक कम्युनिकेशन मीडियम कितना अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर कर रहा है उसको हम लोग बोलते हैं बैंडविड्थ। यानी कि फिर से इसको समझिएगा कि एक दिए गए टाइम पर, in a given amount of time, दिए गए टाइम पर कोई भी कम्युनिकेशन मीडियम किस अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करता है, इसको हम लोग बोलते हैं बैंडविड्थ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन की तरफ। ट्वेल्थ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, if the computer keeps rebooting itself it is likely that, यानी कि यदि कंप्यूटर अपने आप रिबूट होता रहता है तो इसकी संभावना है कि, यानी कि अगर हमारा कोई सिस्टम है और वो कंटिन्यूअसली रिबूट हो रहा है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, if the computer keeps rebooting itself, यानी कि बार बार खुद को रिबूट कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है, मतलब इससे हम लोग क्या देख सकते हैं, इसका मेनली रीजन क्या हो सकता है, ठीक है। ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A, it does not have enough memory, यानी इसमें पर्याप्त मेमोरी नहीं है। Option B, it is affected by virus, या यह वायरस से प्रभावित है। या फिर C, it needs a CD ROM, इसे एक सीडी रोम की जरूरत है। या फिर D, none of the above, या फिर इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, आपका ऑप्शन बी, ठीक। यहां पर कई लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, it does not have enough memory, यानी कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में, ठीक है। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में शायद ही कंफ्यूजन हो किसी को, लेकिन ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में कंफ्यूजन हो सकता है, ठीक। तो फिलहाल आप इस चीज को दिमाग पर बैठा लीजिएगा कि अगर कोई कंप्यूटर है और वो बार बार रिबूट हो रहा है, ठीक है, तो उसका मेनली रीजन क्या होगा, उसका मेनली रीजन होगा कि it is affected by virus, ठीक है, यानी कि यह वायरस से प्रभावित है, आपके सिस्टम पर वायरस आ गया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं थर्टींथ क्वेश्चन पर। थर्टींथ क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, devices that enter information and let you communicate with the computer are called, यानी कि वे उपकरण जो सूचना दर्ज करते हैं और आपको कंप्यूटर से संचार करने देते हैं कहलाते हैं। यानी कि हमारे पास ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा डिवाइस है जो कि इंफॉर्मेशन को एंटर करने देता है और हमें कंप्यूटर के थ्रू कम्युनिकेट करने देता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास, A, Output devices, B software, C input devices या फिर D none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि इनपुट डिवाइसेस। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इनपुट डिवाइसेस। अब आगे बढ़ते हैं आपके ऑप्शन क्वेश्चन 14 पर। क्वेश्चन 14 हमसे क्या बोल रहा है? एन इंटीग्रेटेड सर्किट इज, यानी एक एकीकृत परिपथ है। देखो सबसे पहले क्वेश्चन में से आपको बहुत चीजें समझ में आ रही होंगी। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी का फुल फॉर्म होता है आईसी। अब आप लोग का एक काम यह है कि मेरी, आप लोगों ने अगर देखी होगी तो मैंने एक वीडियो में अपने जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में बताया है, ठीक है। वहां पर मैंने आपको बताया था कि किस जनरेशन में कौन सा पार्ट यूज हुआ था, ठीक है ना। तो अब वहां पर अगर आपने वो वीडियो मेरी देखी हुई है तो सबसे पहले कमेंट करके ये बताओ कि आईसी कौन सी जनरेशन में आपका यूज होना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। विच जनरेशन, कौन सी जनरेशन में आपका आईसी यूज होना स्टार्ट हुआ था, इसको जरूर से बताना, ठीक है। किस जनरेशन में आपका आईसी स्टार्ट हुआ था यूज होना, ठीक। अब फिलहाल अब आईसी के बारे में पूछ रहे हैं that an integrated circuit is, यानी कि एक एकीकृत परिपथ है, ठीक है। तो option A secondary storage device, integrated circuit secondary storage device है, या फिर बी अ कॉम्प्लिकेटेड सर्किट, या फिर C fabricated on a tiny silicon chip, या फिर D none of the above, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इंटीग्रेटेड सर्किट कैसा होता है, मैंने आपको दिखाया भी है फोटो में। सी होगा fabricated on a tiny silicon chip, यानी कि छोटी सी सिलिकॉन चिप पर जो फैब्रिकेटेड होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? इंटीग्रेटेड सर्किट या फिर आईसी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। हमसे क्या बोल रहा है? The computer connected to a LAN, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क कैन। देखो सबसे पहले लैन का फुल फॉर्म क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। The computer network, the computer connected to a LAN can, यानी कि लैन से जुड़ा कंप्यूटर निम्न कार्य कर सकता है। अब सबसे पहले हमसे ये बोल रहा है कि अगर कोई कंप्यूटर लैन से कनेक्टेड है तो वो क्या-क्या कर सकता है, कौन-कौन से काम नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कर सकता है। तो ऑप्शन ए रन फास्टर, तेज चल सकता है, यानी कि तेज वर्क कर सकता है। देखो कंप्यूटर चलेगा तो नहीं ना पैरों पर, तेज काम कर सकता है, ठीक है। Option B share information and और शेयर पेरिफेरल इक्विपमेंट, यानी कि जानकारी साझा करे और या परिधीय उपकरण साझा करे, ठीक। C go online, D none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि शेयर इंफॉर्मेशन एंड या और शेयर पेरिफेरल इक्विपमेंट, यानी कि जानकारी साझा करे या परिधीय उपकरण साझा करे। चलिए फिर आज के वीडियो में हमारे क्वेश्चंस इतने ही रहेंगे। आपको और जिस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए हो या फिर जिस भी टॉपिक पर आपको नोट्स चाहिए हो, क्वेश्चंस चाहिए हो, वो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया करिए, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।